दोस्तों नमस्कार, आपके अपने YouTube channel Baaten Sahitya Ki पर आप सभी का एक बार पुनः हार्दिक स्वागत। मित्रों, आज हम पढ़ेंगे रामवृक्ष बेनीपुरी के रेखाचित्र संकलन माटी की मूर्तें से रजिया नामक रेखाचित्र। मित्रों, माटी की मूर्तें 1946 ईस्वी में प्रकाशित रामवृक्ष बेनीपुरी द्वारा रचित रेखाचित्र संकलन है, जिसमें 12 रेखाचित्रों का संकलन किया गया है। इसमें ये माटी की मूर्तें नामक भूमिका के अतिरिक्त 12 रेखाचित्र हैं। रजिया, बलदेव सिंह, सरजू भैया, मंगर, रूपा की आजी, देव, बालगोबिन भगत, भौजी, परमेश्वर, बेजू मामा, सुभान खां और बुधिया। मित्रों, प्रथम रेखाचित्र रजिया पर आगे बढ़ने से पूर्व आइए इसकी भूमिका की चर्चा कर लेते हैं। बेनीपुरी जी इस रेखाचित्र संग्रह की भूमिका को नाम देते हैं ये माटी की मूर्तें। बेनीपुरी जी लिखते हैं कि जब कभी आप गांव की सैर की ओर निकले होंगे, आपने देखा होगा किसी बढ़िया पीपल के पेड़ के नीचे चबूतरे पर कुछ मूर्तें रखी हैं, माटी की मूर्तें। ये मूर्तें न इनमें कोई खूबसूरती है न रंगीनी। फलतः बौद्ध या ग्रीक रोमन मूर्तियों के हम शैदाई यदि उनमें कोई दिलचस्पी न लें, उन्हें देखते ही मुंह मोड़ लें, नाक सिकोड़ लें, तो अचरज की कौन सी बात। किंतु इन कुरूप बदशकल मूर्तों में भी एक चीज है, शायद उस ओर हमारा ध्यान नहीं गया, वह है जिंदगी। ये माटी की बनी है, माटी पर धरी हैं, इसीलिए जिंदगी के नजदीक हैं, जिंदगी से सराबोर हैं। ये देखती हैं, सुनती हैं, खुश होती हैं, नाराज होती हैं, शाप देती हैं, आशीर्वाद देती हैं। ये मूर्तें न तो किसी आसमानी देवता की होती हैं, न अवतारी देवता की। गांव के किसी साधारण व्यक्ति मिट्टी के पुतले ने ही किसी असाधारण अलौकिक कर्म के कारण एक दिन देवत्व प्राप्त कर लिया, देवता में गिना जाने लगा और गांव के व्यक्ति व्यक्ति के सुख दुख का दृष्टा सृष्टा बन गया। मिट्टी के उन पुतलों की ये माटी की मूर्तें, हाँ, ये देखती हैं, सुनती हैं, खुश होती हैं, नाराज होती हैं। खुश हुई, संतान मिली, अच्छी फसल मिली, यात्रा में सुख मिला, मुकदमे में जीत मिली। इसकी नाराजी, बीमार पड़ गए, महामारी फैली, फसल पर ओले गिरे, घर में आग लग गई। ये जिंदगी के नजदीक ही नहीं है, जिंदगी में समाई हुई है। इसलिए जिंदगी के हर पुजारी का सिर इनके नजदीक आप ही आप झुका है। बौद्ध और ग्रीक रोमन मूर्तियां दर्शनीय हैं, वंदनीय हैं, तो माटी की ये मूर्तें भी उपेक्षणीय नहीं। आपसे हमारा निवेदन, सिर्फ इतना है, आपने राजा रानी की कहानियां पढ़ी हैं, ऋषि मुनि की कथाएं बांची हैं, नायकों और नेताओं की जीवनियों का अध्ययन किया है। वे कहानियां, वे कथाएं, वे जीवनियां कैसी मनोरंजक, कैसी प्रोज्वल, कैसी उत्साहवर्धक। हमें दिन दिन उनका अध्ययन, मनन, अनुशीलन करना ही चाहिए। किंतु क्या आपने कभी सोचा है, आपके गांव में भी कुछ ऐसे लोग हैं जिनकी कहानियां, कथाएं और जीवनियां राजा रानियों, ऋषि मुनियों, नायकों नेताओं की कहानियों, कथाओं और जीवनियों से कम मनोरंजक, प्रोज्वल और उत्साहवर्धक नहीं। किंतु शकुंतला, वशिष्ठ, शिवाजी और नेताजी पर मरने वाले हम आप अपने गांव की बुधिया, बाल गोविंद भगत, बलदेव सिंह और देव की ओर देखने की भी फुर्सत कहाँ पाते हैं। हजारीबाग सेंट्रल जेल के एकांत जीवन में अचानक मेरे गांव और मेरे ननिहाल के कुछ ऐसे लोगों की सूरतें मेरी आंखों के सामने आकर नाचने और मेरी कलम से चित्रण की याचना करने लगी। उनकी इस याचना में कुछ ऐसा जोर था कि अंततः यह माटी की मूर्तें तैयार होकर रही। हाँ, जेल में रहने के कारण बैजू मामा भी इनकी पांत में आ बैठे और अपनी मूरत मुझसे गढ़वा ही ली। मैं साफ कह दूं, ये कहानियां नहीं जीवनियां हैं। ये चलते फिरते आदमियों के शब्द चित्र हैं। जानता हूं कला ने उन पर पच्चीकारी की है, किंतु मैंने ऐसा नहीं होने दिया कि रग रग में मूल रेखाएं ही गायब हो जाएं। मैं उसे अच्छा रसोईया नहीं समझता जो इतना मसाला रख दे कि सब्जी का मूल स्वाद ही नष्ट हो जाए। कला का काम जीवन को छिपाना नहीं, उसे उभारना है। कला वह है जिसे पाकर जिंदगी निखर उठे, चमक उठे। डरता था सोने चांदी के इस युग में मेरी ये माटी की मूर्तें कैसी पूजा पाती हैं, किंतु इधर इनमें से कुछ जो प्रकाश में आई, हिंदी संसार ने उन्हें सिर आंखों पर लिया। यह मेरी कलम या कला की करामात नहीं, मानवता के मन में मिट्टी के प्रति जो स्वाभाविक स्नेह है उसका परिणाम है। उस स्नेह के प्रति मैं बार बार सिर झुकाता हूं और कामना करता हूं कुछ और ऐसी माटी की मूर्तें हिंदी संसार की सेवा में उपस्थित करने का सौभाग्य प्राप्त कर सकूं। मित्रों, यह भूमिका रामवृक्ष बेनीपुरी ने दीपावली सन 1946 में लिखी थी। इसका नवीन संस्करण उन्नीस सौ तिरपन में आया और उस नवीन संस्करण की भूमिका में बेनीपुरी जी लिखते हैं कि यह माटी की मूर्तें सोने की मूर्तें सिद्ध हुई। छह साल में इसकी साठ हजार प्रतियां बिक चुकी। इस नवीन संस्करण में एक मूर्त और जोड़ दी गई है, रजिया की। क्रम में भी कुछ परिवर्तन किया गया है और पाठ में भी। इसे आदि से अंत तक सचित्र भी कर दिया गया है। क्या मैं आशा करूं इस नए रूप में यह और भी पसंद की जाएगी?
मित्रों, रजिया शीर्षक रेखा चित्र में लेखक ने एक चूड़ीहारिन की लड़की के जीवन की रूपरेखा अंकित की है। अद्भुत वेशभूषा तथा रूप रंग वाली यह लड़की धीरे धीरे चूड़ियां पहनाने की कला में पारंगत हो गई। रजिया बढ़ती गई, किंतु उसकी प्रगल्भता प्रौढ़ा होने पर भी कम नहीं हुई। वह चूड़ियां पहनाते हुए बहुओं के पतियों से ही ठिठोली भी करती जाती है। हसन से उसका विवाह हो गया, किंतु उसकी अलहड़ता कम नहीं हुई। लेखक की बीवी को चूड़ियां पहनाकर उसने नेग लेने के लिए अच्छी खासी धूम मचाई। वह जहां भी मिलती है दिल खोलकर, उसे लोगों की निगाहों का भी कोई डर नहीं रहता। हंसी ठिठोली के फव्वारे फूटते रहते हैं। हिंदू मुसलमान के अत्यंत आत्मीय संबंध काल की करारी चोट खाकर कैसे दल रहे हैं, उसका भी संकेत इस रेखा चित्र में मिलता है। चूड़ी तथा सिलाई व्यवसाय पर मुसलमानों का एकाधिकार नहीं रहा, लेकिन लेखक के गांव में हिंदू मुस्लिम का भेदभाव नहीं है। लेखक एक बड़ा नेता होकर रजिया के घर पहुंचता है, जहां उसका भरा पूरा परिवार है। शुभ्र श्वेत बालों की लटें तथा झुर्रीदार चेहरे से उसने मालिक को सलाम किया। मित्रों, अत्यंत रोचक तथा सशक्त भाषा में लेखक ने रजिया के माध्यम से जाति संप्रदाय की दीवार भेद कर उद्भासित होने वाले मानवीय संबंधों का चित्र अंकित किया है। आइए मित्रों, चलते हैं रामवृक्ष बेनीपुरी के रेखाचित्र संग्रह माटी की मूर्तें से पहले रेखाचित्र रजिया की ओर और इसे पढ़कर समझने का प्रयत्न करते हैं। कानों में चांदी की बालियां, गले में चांदी का हैकल, हैकल अर्थात माला जो गले में पहनी जाती है, हाथों में चांदी के कंगन और पैरों में चांदी की गोड़ाई, भर बांह की बूटेदार कमीज पहने, काली साड़ी के छोर को गले में लपेटे, गोरे चेहरे पर लटकते हुए कुछ बालों को संभालने में परेशान वह छोटी सी लड़की जो उस दिन मेरे सामने आकर खड़ी हो गई थी, अपने बचपन की उस रजिया की स्मृति ताजा हो उठी, जब मैं अभी उस दिन अचानक उसके गांव में जा पहुंचा। हाँ, यह मेरे बचपन की बात है। मैं कसाई खाने से रस्सी तुड़ाकर भागे हुए बछड़े की तरह उछलता हुआ अभी अभी स्कूल से आया था और बरामदे की चौकी पर अपना बिस्तर सिलेट पटक कर मौसी से छठ में पके ठेकुए लेकर, मित्रों ठेकुए या खमौनी एक प्रकार का प्रसाद है जो छठ पूजा के दौरान भगवान को चढ़ाया जाता है, उसे कुतर कुतर कर खाता हुआ ढेंकी पर झूला झूलने का मजा पूरा करना चाह रहा था। ढेंकी अर्थात ढेंकुली कि उधर से आवाज आई, देखना बबुआ का खाना मत छू देना। और उसी आवाज के साथ मैंने देखा यह अजीब रूप रंग की लड़की मुझसे दो तीन गज आगे खड़ी हो गई।
मेरे लिए यह रूप रंग सचमुच अजीब था। ठेठ हिंदुओं की बस्ती है मेरी, और मुझे मेले पेटिए में भी, अर्थात मेलों इत्यादि में भी अधिक नहीं जाने दिया जाता, क्योंकि सुना है बचपन में मैं एक मेले में खो गया था। मुझे कोई औघड़ लिए जा रहा था कि गाँव की एक लड़की की नज़र पड़ी और मेरा उद्धार हुआ। मैं माँ बाप का इकलौता, माँ चल बसी थी, इसलिए उनकी इस एकमात्र धरोहर को मौसी आँखों में जुगो कर रखती। मेरे गाँव में भी लड़कियों की कमी नहीं, किंतु न उनकी यह वेशभूषा, न यह रूप रंग। मेरे गाँव की लड़कियाँ कानों में बालियाँ कहाँ डालती और भरबाह की कमीज पहने भी उन्हें कभी नहीं देखा। और गोरे चेहरे तो मिले हैं, किंतु इसकी आँखों में जो एक अजीब किस्म का नीलापन दिखता वह कहाँ? और सचमुच चेहरे की काट भी कुछ निराली ज़रूर, तभी तो मैं उसे एकटक घूरने लगा। यह बोली थी रजिया की माँ, जिसे प्रायः ही अपने गाँव में चूड़ियों की खचिया लेकर आते देखता आया था। खचिया अर्थात खांची या टोकरी, वह मेरे आँगन में चूड़ियों का बाज़ार पसार कर बैठी थी और कितनी बहु बेटियाँ उससे घिरे हुए थीं। मुँह से भाव साव करती और हाथ से खरीदारिनों के हाथ में चूड़ियाँ चढ़ाती वह सौदे पटाई जा रही थी। अब तक उसे अकेले ही आते जाते देखा था। हाँ, कभी कभी उसके पीछे कोई मर्द होता जो चूड़ियों की खांची ढोता। यह बच्ची आज पहली बार आई थी और न जाने किस बाल सुलभ उत्सुकता ने उसे मेरी ओर खींच लिया था। शायद वह यह भी नहीं जानती थी कि किसी के हाथ का खाना किसी के निकट पहुँचने से ही छू जाता है। माँ जब अचानक चीख उठी, वह ठिठकी, सहमी, उसके पैर तो वहीं बंध गए, किंतु इस ठिठक ने उसे मेरे बहुत निकट ला दिया, इसमें संदेह नहीं। मेरी मौसी झट उठी, घर में गई और दो ठेकुए और एक कसार लेकर, कसार अर्थात पंजीरी, एक कसार लेकर उसके हाथों में रख दिए। वह लेती नहीं थी, किंतु अपनी माँ के आग्रह पर हाथ में रख तो लिया, किंतु मुँह से नहीं लगाया। मैंने कहा, खाओ, क्या तुम्हारे घरों में ये सब नहीं बनते? छठ का व्रत नहीं होता? कितने प्रश्न, किंतु सबका जवाब न में ही, और वह भी मुँह से नहीं, जरा सा गर्दन हिलाकर। और गर्दन हिलाते ही चेहरे पर गिरे बालों की जो लटें हिल हिल उठती, वह उन्हें परेशानी से संभालने लगती। जब उसकी माँ नई खरीदारिनों की तलाश में मेरे आँगन से चली, रजिया भी उसके पीछे हो ली। मैं खाकर मुँह धोकर अब उसके निकट था, और जब वह चली, जैसे उसकी डोर में बंधा थोड़ी दूर तक घिसटता गया। शायद मेरी भावुकता देखकर ही चूड़ीहारिनों के मुँह पर खेलने वाली अजस्र हँसी और चुहल में ही उसकी माँ बोली, बबुआ जी, रजिया से ब्याह कीजिएगा। फिर बेटी की ओर मुखातिब होती मुस्कुराहट में कहा, क्यों रे रजिया, यह दुल्हा तुम्हें पसंद है?
उसका यह कहना कि मैं मुड़कर भागा। ब्याह? एक मुसलमानिन से? अब रजिया की माँ ठठा रही थी और रजिया सिमटकर उसके पैरों में लिपटी थी। कुछ दूर निकल जाने पर मैंने मुड़कर देखा। रजिया चूड़ीहारिन, वह इसी गाँव की रहने वाली थी। बचपन में इसी गाँव में रही और जवानी में भी, क्योंकि मुसलमानों की गाँव में भी शादी हो जाती है ना। और यह अच्छा हुआ क्योंकि बहुत दिनों तक प्रायः उससे अपने गाँव में ही भेंट हो जाया करती थी। मैं पढ़ते पढ़ते बढ़ता गया, पढ़ने के लिए शहरों में जाना पड़ा। छुट्टियों में जब तब आता, इधर रजिया पढ़ तो नहीं सकी, हाँ बढ़ने में मुझसे पीछे नहीं रही। कुछ दिनों तक अपनी माँ के पीछे पीछे घूमती फिरी। अभी उसके सिर पर चूड़ियों की खंचिया तो नहीं पड़ी, किंतु खरीदारिनों के हाथों में चूड़ियाँ पहनाने की कला वह जान गई थी। उसके हाथ मुलायम है, बहुत मुलायम। नई बहुओं की यही राय थी। वे उसी के हाथ से चूड़ियाँ पहनना पसंद करती। उसकी माँ इससे प्रसन्न ही हुई, जब तक रजिया चूड़ियाँ पहनाती, वह नई नई खरीदारने फंसाती। रजिया बढ़ती गई। जब जब भेंट होती, मैं पाता उसके शरीर में नए नए विकास हो रहे हैं, शरीर में और स्वभाव में भी। पहली भेंट के बाद पाया था वह कुछ प्रगल्भ अर्थात चतुर या होशियार हो गई है। मुझे देखते ही दौड़कर निकट आ जाती, प्रश्न पर प्रश्न पूछती, अजीब अटपटे प्रश्न। देखिए तो ये नई बालियाँ आपको पसंद हैं? क्या शहरों में भी ऐसी ही बालियाँ पहनी जाती हैं? मेरी माँ शहर से चूड़ियाँ लाती है। मैंने कहा है वह इस बार मुझे भी ले चलें। आप किस तरफ़ रहते हैं वहाँ? क्या भेंट हो सकेगी? वह बके जाती, मैं सुनता जाता। शायद जवाब की ज़रूरत वह भी नहीं महसूस करती। फिर कुछ दिनों के बाद पाया वह अब कुछ सकुचा रही है। मेरे निकट आने के पहले वह इधर उधर देखती और जब कुछ बातें करती तो ऐसी चौकन्नी सी कि कोई देख न ले, सुन न ले। एक दिन जब वह इसी तरह बातें कर रही थी कि मेरी भौजी ने कहा, देखियो री रजिया, बबुआ जी को फुसला नहीं लीजियो। वह उनकी ओर देखकर हंस तो पड़ी, किंतु मैंने पाया उसके दोनों गाल लाल हो गए हैं और उन नीली आँखों के कोने मुझे सजल से लगे। मैंने ध्यान दिया, जब हम लोग कहीं मिलते हैं, बहुत सी आँखें हम पर भालों की नोक ताने रहती हैं। रजिया बढ़ती गई, बच्ची से किशोरी हुई और अब जवानी के फूल उसके शरीर पर खिलने लगे हैं। अब भी वह माँ के साथ ही आती है, किंतु पहले वह माँ की एक छाया मात्र लगती थी, अब उसका स्वतंत्र अस्तित्व है। और उसकी छाया बनने के लिए कितनों के दिलों में कसमसाहट है। जब वह बहनों को चूड़ियाँ पिनाती है, कितने भाई तमाशा देखने को वहाँ एकत्र हो जाते हैं। क्यों? बहनों के प्रति भ्रातृभाव या रजिया के प्रति अज्ञात आकर्षण वहाँ लाता है उन्हें।
जब वह बहुओं के हाथों में चूड़ियाँ ठेलती होती है, पतिदेव दूर खड़े कनखियों से देखते होते हैं। क्या अपनी नवोढ़ा की कोमल कलाइयों को या इन कलाइयों पर क्रीड़ा करती हुई रजिया की पतली उंगलियों को? और रजिया को इसमें रस मिलता है। पतियों से चुहले करने से भी वह बाज नहीं आती। बाबू, बड़ी महीन चूड़ियाँ हैं, जरा देखिएगा कहीं चटक न जाएँ। पतिदेव भागते हैं, बहुएँ खिलखिलाती हैं, रजिया ठट्ठा लगाती है। अब वह अपने पेशे में निपुण होती जाती है। हाँ, रजिया अपने पेशे में भी निपुण होती जाती थी। चूड़ीहारिन के पेशे के लिए सिर्फ यही नहीं चाहिए कि उसके पास रंग बिरंगी चूड़ियाँ हों, सस्ती, टिकाऊ, टटके से टटके फैशन की, बल्कि यह पेशा चूड़ियों के साथ चूड़ीहारिनों में बनाव श्रृंगार, रूप रंग, नाजो अदा भी खोजता है, जो चूड़ी पहनने वालियों को ही नहीं, उनको भी मोह सके जिनकी जेब से चूड़ियों के लिए पैसे निकलते हैं। सफल चूड़ीहारिन वह। रजिया की मां भी किसी जमाने में क्या कुछ कम रही होगी? खंडहर कहता है इमारत शानदार थी। ज्यों-ज्यों शहर में रहना बढ़ता गया, रजिया से भेंट भी दुर्लभ होती गई। और एक दिन वह भी आया जब बहुत दिनों पर उसे अपने गाँव में देखा। पाया उसके पीछे एक नौजवान चूड़ियों की खांची सिर पर लिए है। मुझे देखते ही वह सहमी, सिकुड़ी और मैंने मान लिया यह उसका पति है। किंतु तो भी अनजान सा पूछ ही लिया, इस मजूरे को कहाँ से उठा लाई है रे? इसी से पूछिए। साथ लग गया तो क्या करूँ? नौजवान मुस्कुराया, रजिया भी हँसी, बोली, ये मेरा खाविंद है मालिक। खाविंद? पति। खाविंद? बचपन की उस पहली मुलाकात में उसकी मां ने दिल्लगी दिल्लगी में जो कह दिया था, न जाने वह बात कहाँ सोई पड़ी थी। अचानक वह जगी और मेरी पेशानी अर्थात माथे पर उस दिन शिकन जरूर उठाए होंगे, मेरा विश्वास है। और एक दिन वह भी आया कि मैं भी खाविंद बना, मैं भी पति बना। मेरी रानी को सुहाग की चूड़ियाँ पहनाने उस दिन यही रजिया आई और उस दिन मेरे आँगन में कितनी धूम मचाई इस नटखट ने। यह लूँगी, वह लूँगी और ये मुँह मांगी चीजें नहीं मिली तो वह लूँगी कि दुल्हन टापती रह जाएगी। हट हट, तो बबुआ जी को ले जाएगी तो फिर तुम्हारा यह हसन क्या करेगा? भौजी ने कहा, यह भी टापता रहेगा बहुरिया, कहकर रजिया ठट्टा मारकर हँसी और दौड़कर हसन से लिपट गई। ओहो मेरे राजा, कुछ दूसरा न समझना। हसन भी हंस पड़ा। रजिया अपनी प्रेम कथा सुनाने लगी। किस तरह यह हसन उसके पीछे पड़ा, किस तरह झंझटें आई, फिर किस तरह शादी हुई और वह आज भी किस तरह छाया सा उसके पीछे घूमता है। न जाने कौन सा डर लगा रहता है इसे। और फिर मेरी रानी की कलाई पकड़कर बोली, मालिक भी तुम्हारे पीछे इसी तरह छाया की तरह डोलते रहें दुल्हन।
सारा आँगन हँसी से भर गया था और उस हँसी में रजिया के कानों की बालियों ने अजीब चमक भर दी थी। मुझे ऐसा ही लगा था। जीवन का रथ खुरदरे पथ पर बढ़ता गया, मेरा भी, रजिया का भी। इसका पता उस दिन चला जब बहुत दिनों पर उससे अचानक पटना में भेंट हो गई। यह अचानक भेंट तो थी, किंतु क्या इसे भेंट कहा जाए? मैं अब ज्यादातर घर से दूर दूर ही रहता। कभी एक आध दिन के लिए घर गया तो शाम को गया, सुबह भागा। तरह तरह की जिम्मेदारियाँ तरह तरह के जंजाल। इन दिनों पटना में था, यूँ कहिए पटना सिटी में। एक छोटे से अखबार में था, पीर बावर्ची भिश्ती की तरह। यूँ तो लोग समझते कि मैं संपादक ही हूँ। उन दिनों न इतने अखबार थे, न इतने संपादक। इसलिए मेरी बड़ी कदर है। यह मैं तब जानता जब कभी दफ्तर से निकलता। देखता लोग मेरी ओर उंगली उठाकर फुसफुसा रहे हैं। लोगों का मुझ पर यह ध्यान मुझे हमेशा अपनी पद प्रतिष्ठा का ख्याल रखना पड़ता। एक दिन मैं चौक के एक प्रसिद्ध पान वाले की दुकान पर पान खा रहा था। मेरे साथ मेरे कुछ प्रशंसक नवयुवक थे। एक दो बुज़ुर्ग भी आकर खड़े हो गए। हम पान खा रहे थे और कुछ चोलें चल रही थी कि एक बच्चा आया और बोला, बाबू, वह औरत आपको बुला रही है। औरत बुला रही है? चौक पर? मैं चौंक पड़ा। युवकों में थोड़ी हलचल, बुज़ुर्गों के चेहरों पर की रहस्यमयी मुस्कान भी मुझसे छिपी नहीं रही। औरत? कौन? मेरे चेहरे पर गुस्सा था। वह लड़का सिटपिटा कर भाग गया। पान खाकर जब लोग इधर उधर चले गए, अचानक पाता हूँ मेरे पैर उसी ओर उठ रहे हैं जिस ओर उस बच्चे ने उंगली से इशारा किया था। थोड़ी दूर आगे बढ़ने पर पीछे देखा, परिचितों में से कोई देख तो नहीं रहा है, किंतु इस चौक के शाम की रोमानी फिजा में किसी को किसी की ओर देखने की कहाँ फुर्सत। मैं आगे बढ़ता गया और वहाँ पहुँचा जहाँ उससे पूरब वह पीपल का पेड़ है। वहाँ पहुँच ही रहा था कि देखा पेड़ के नीचे चबूतरे की तरफ़ से एक स्त्री बढ़ी आ रही है और निकट पहुंचकर कह उठी, सलाम मालिक। धक्का सा लगा, किंतु पहचानते देर नहीं लगी। उसने जो ही सिर उठाया, चांदी की बालियाँ जो चमक उठी। रजिया, यहाँ कैसे? मेरे मुँह से निकल पड़ा। सौदा सुलभ करने आई हूँ मालिक। सौदा सुलभ अर्थात खरीदारी करने। अब तो नए किस्म के लोग हो गए ना। अब लाख की चूड़ियाँ कहाँ किसी को भाती हैं। नए लोग, नई चूड़ियाँ। साज सिंगार की कुछ और चीज़ें भी ले जाती हूँ। पाउडर, किलप, क्या क्या चीज़ें हैं ना। नया जमाना, दुल्हनों के नए नए मिजाज। फिर जरा सा रुक कर बोली, सुना था आप यहीं रहते हैं। कहाँ रहते हैं मालिक? मैं तो अक्सर आया करती हूँ।
और यह जब तक पूछूँ कि अकेली हो या कि एक अधवयस आदमी ने आकर सलाम किया। यह हसन था। लंबी लंबी दाढ़ियाँ, पाँच हाथ का लंबा आदमी, लंबा और मुस्टंडा भी। देखिए मालिक, यह आज भी मेरा पीछा नहीं छोड़ता। यह कहकर रजिया हंस पड़ी। अब रजिया वह नहीं थी, किंतु उसकी हँसी वही थी। वही हँसी, वही चुहल। इधर उधर की बहुत सी बातें करती रही और न जाने कब तक जारी रखती कि मुझे याद आया मैं कहाँ खड़ा हूँ और अब मैं कौन हूँ, कोई देख ले तो। किंतु वह फुर्सत दे तब ना। जब मैंने जाने की बात की, हसन की ओर देखकर बोली, क्या देखते हो, जरा पान भी तो मालिक को खिलाओ। कितनी बार हुमच हुमच कर भरपेट ठूस चुके हो बाबू के घर। जब हसन पान लाने चला गया, रजिया ने बताया कि किस तरह दुनिया बदल गई है। अब तो ऐसे भी गाँव हैं जहाँ के हिंदू मुसलमानों के हाथ से सौदे भी नहीं खरीदते। अब हिंदू चूड़ीहारिने हैं, हिंदू दर्जी हैं, इसलिए रजिया जैसे खानदानी पेशे वालों को बड़ी दिक्कत हो गई है। किंतु रजिया ने यह खुशखबरी सुनाई, मेरे गाँव में यह पागलपन नहीं, और मेरी रानी तो सिवा रजिया के किसी दूसरे के हाथ से चूड़ियाँ लेती ही नहीं। हसन का लाया पान खाकर जब मैं चलने को तैयार हुआ, वह पूछने लगी, तुम्हारा डेरा कहाँ है? मैं बड़े पशुपेश में पड़ा। डरिए मत मालिक, अकेले नहीं आऊँगी, यह भी रहेगा। क्यों मेरे राजा? यह कहकर वह हसन से लिपट पड़ी। पगली पगली, यह शहर है, शहर। यों हसन ने हँसते हुए बाहें छुड़ाई और बोला, बाबू बाल बच्चों वाली हो गई, किंतु इसका बचपना नहीं गया। और दूसरे दिन पाता हूँ रजिया मेरे डेरे पर हाजिर है। मालिक, ये चूड़ियाँ रानी के लिए, कहकर मेरे हाथों में चूड़ियाँ रख दी। मैंने कहा, तुम तो घर पर जाती ही हो, लेती जाओ, वहीं दे देना। नहीं मालिक, एक बार अपने हाथ से भी पिन्हा देखिए। वह खिलखिला पड़ी और जब मैंने कहा, अब इस उम्र में, तो वह हसन की ओर देखकर बोली, पूछिए इससे, आज तक मुझे यही चूड़ियाँ पिन्हाता है या नहीं? और जब हसन कुछ शर्माया, वह बोली, घाघ है मालिक, घाघ, कैसा मुँह बना रहा है इस समय, लेकिन जब हाथ में हाथ लेता है, हटाकर हंस पड़ी इतने जोर से कि मैं चौंक कर चारों तरफ देखने लगा। हाँ, तो अचानक उस दिन उसके गाँव में पहुँच गया। चुनाव का चक्कर जहाँ न ले जाए, जिस औघट घाट पर न खड़ा कर दे, नाक में पेट्रोल के धुएँ की गंध, कान में साए साए की आवाज, चेहरे पर गरद गुबार का अंबार, परेशान, बदहवास, किंतु उस गाँव में जो ही मेरी जीभ घुसी, मैं एक खास किस्म की भावना से अभिभूत हो गया। यह रजिया का गाँव है, यहाँ रजिया रहती थी, किंतु क्या आज मैं यहाँ यह भी पूछ सकता हूँ कि यहाँ कोई रजिया नाम की चूड़िहारिन रहती थी या है?
हसन का नाम लेने में भी शर्म लगती थी। मैं वहाँ नेता बनकर गया था, मेरी जय जयकार हो रही थी। कुछ लोग मुझे घेरे खड़े थे। जिसके दरवाजे पर जाकर पान खाऊँगा, वह अपने को बड़भागी समझेगा। जिससे दो बातें कर लूँगा, वह स्वयं चर्चा का एक विषय बन जाएगा। इस समय मुझे कुछ ऊंचाई पर ही रहना चाहिए। जीप से उतरकर लोगों से बातें कर रहा था, या यूँ कहिए कि कल्पना के पहाड़ पर खड़े होकर एक आने वाले स्वर्ण युग का संदेश लोगों को सुना रहा था, किंतु दिमाग में कुछ गुत्थियाँ उलझी थीं। जीभ अभ्यास बस एक काम किए जा रही थी, अंतर्मन कुछ दूसरा ही ताना बाना बुन रहा था। दोनों में कोई तारतम्य न था, किंतु इसमें से किसी एक की गति में भी क्या बाधा डाली जा सकती थी कि अचानक लो, यह क्या, वह रजिया चली आ रही है। रजिया, वह बच्ची, अरे रजिया फिर बच्ची हो गई। कानों में वे ही बालियाँ, गोरे चेहरे पर वे ही नीली आँखें, वही भरबाह की कमीज, वे ही कुछ लटें जिन्हें संभालती बढ़ी आ रही है। बीच में चालीस पैंतालीस साल का व्यवधान। अरे मैं सपना तो नहीं देख रहा? दिन में सपना? वह आती है, जबरन ऐसी भीड़ में घुसकर मेरे निकट पहुँचती है, सलाम करती है और मेरा हाथ पकड़कर कहती है, चलिए मालिक मेरे घर। मैं भौचंका, कुछ सूझ नहीं रहा, कुछ समझ में नहीं आ रहा। लोग मुस्कुरा रहे हैं, नेताजी आज आपकी कलई खुलकर रही। नहीं, यह सपना है कि कानों में सुनाई पड़ा। कोई कह रहा है, कैसी शोख लड़की, और दूसरा बोला, ठीक अपनी दादी जैसी। और तीसरे ने मेरे होश की दवा दी, यह रजिया की पोती है बाबू, बेचारी बीमार पड़ी है, आपकी चर्चा अक्सर किया करती है, बड़ी तारीफ करती है। बाबू फुर्सत हो तो जरा देख लीजिए, न जाने बेचारी जीती है या। मैं रजिया के आँगन में खड़ा हूँ। ये छोटे छोटे साफ सुथरे घर, यह लिपा पुता चिकन ढुरढुर आँगन, भरी पूरी गृहस्थी, मेहनत और दयानत की देन। हसन चल बसा है, किंतु अपने पीछे तीन हसन छोड़ गया है। बड़ा बेटा कलकत्ता कमाता है, मंझला पुश्तैनी पेशे में लगा है, छोटा शहर में पढ़ रहा है। ये बच्ची बड़े बेटे की बेटी। दादा का सिर पोते में, दादी का चेहरा पोती में, हूबहू रजिया, दूसरी रजिया। यह दूसरी रजिया मेरी उंगली पकड़े पुकार रही है, दादी ओ दादी, घर से निकल, मालिक दादा आ गए। किंतु पहली रजिया निकल नहीं रही। कैसे निकले? बीमारी के मैले कुचले कपड़े में मेरे सामने कैसे आवे?
रजिया ने अपनी पोती को भेज दिया, किंतु उसे विश्वास न हुआ कि हवा गाड़ी पर आने वाले नेता अब उसके घर तक आने की तकलीफ़ कर सकेंगे। और जब सुना मैं आ रहा हूँ तो बहुओं से कहा, जरा मेरे कपड़े तो बदलवा दो, मालिक से कितने दिनों पर भेंट हो रही है ना? उसकी दोनों पतोहुएँ उसे सहारा देकर आँगन में ले आई। रजिया, हाँ मेरे सामने रजिया खड़ी थी, दुबली पतली, रूखी सूखी, किंतु जब नज़दीक आकर उसने मालिक सलाम कहा, उसके चेहरे से एक क्षण के लिए झुर्रियाँ कहाँ चली गई, जिन्होंने उसके चेहरे को मकड़ जाला बना रखा था। मैंने देखा उसका चेहरा अचानक बिजली के बल्ब की तरह चमक उठा और चमक उठी वे नीली आँखें जो कोटरों में धंस गई थी और अरे चमक उठी हैं आज फिर वे चांदी की बालियाँ। और देखो अपने को पवित्र कर लो, उसके चेहरे पर फिर अचानक लटक कर चमक रही हैं वे लटें जिन्हें समय ने धो पोंछ कर शुभ्र श्वेत बना दिया है। मित्रों, रजिया रेखा चित्र के माध्यम से लेखक एक चूड़ियारिन की बेटी जिसका नाम रजिया था उसके बारे में बताता है। बचपन में खेलते खाते समय उसकी भेंट अचानक रजिया से होती है, जब वह खाने के समय लेखक के सामने आ जाती है, जिस पर रजिया की माँ उसे डांटती हुई बोलती है, दूर रहो, खाना छुआ जाएगा, अर्थात खाना अशुद्ध हो जाएगा। इसी के बाद लेखक उसे देखता है और उसकी सुंदरता पर मानो कहीं अटक जाता है। रजिया की उम्र बढ़ने के बारे में बताते हुए लेखक लिखता है कि रजिया बढ़ती गई, जब जब भेंट होती मैं पाता उसके शरीर में नए नए विकास हो रहे हैं, शरीर में भी और स्वभाव में भी। रजिया के बुढ़ापे का चित्रण करते हुए लेखक ने लिखा है कि उसकी दोनों पतोहुएँ उसे सहारा देकर आँगन में ले आई। रजिया हाँ मेरे सामने खड़ी थी, दुबली पतली, रूखी सूखी, किंतु जब नजदीक आकर उसने मालिक सलाम कहा, उसके चेहरे से एक क्षण के लिए झुर्रियाँ कहाँ चली गई जिन्होंने उसके चेहरे को मकड़ जाला बना रखा था। मैंने देखा उसका चेहरा अचानक बिजली के बल्ब की तरह चमक उठा और चमक उठी वे नीली आँखें जो कटोरे में धंस गई थीं और चमक उठी हैं आज फिर वे चांदी की बालियाँ। और देखो अपने को पवित्र कर, उसके चेहरे पर फिर अचानक लटक कर चमक रही हैं वे लटें जिन्हें समय ने धो पोंछ कर शुभ्र श्वेत बना दिया है। इस उदाहरण में मालिक सलाम शब्द का प्रयोग समस्त पुरानी स्मृतियों को एक जीवंत रूप दे देता है। इस रेखा चित्र में लेखक की अपनी तीव्र अनुभूति तो है ही, साथ ही रजिया की परिवर्तित स्थिति पाठक को एक ऐसे संभ्रम में डाल देती है जिससे उबरने की अपेक्षा वह अधिकाधिक धंसता चला जाता है और लेखक की अनुभूति के साथ तादात्म्य स्थापित कर लेता है। लेखक की भावना परम वैयक्तिक तथा निजी अनुभूतियों से ओतप्रोत है, किंतु उसकी परिणति समाज सापेक्ष भाव में होती है। परिणामतः एक प्रकार की परिसीमा निश्चित हो जाती है जिसका रजिया, लेखक और पाठक पालन करते हैं। यह परिसीमा ही इस रचना को शक्तिशाली रेखा चित्र की विशेषताओं से समन्वित बनाती है।
मित्रों, इस रेखा चित्र में स्त्री की समस्या को दिखाया गया है, जहाँ पर लड़के लड़की का आपसी सामान्य सा व्यवहार भी बहुत जटिल तरीके से व्याख्यायित किया जाता है। यह संकुचित मानसिकता आज भी बनी हुई है। गाँव में आज भी किसी लड़की के लिए किसी तरह से लड़के या पुरुषों से बात करना या मिलना जुलना बहुत गलत काम माना जाता है। आज भी गाँव में लड़के लड़कियों के बीच सामान्य सी दोस्ती या मित्रता का कोई स्थान नहीं है। यही कारण है कि लेखक बिना किसी कारण के ही रजिया से मिलने या बात करने में कई दफा सोचता है। चुनाव के समय रजिया के गाँव में जाने के बाद स्वयं लेखक का मन उससे मिलने का होने के बाद भी उसमें हिम्मत न होती कि वह रजिया का नाम लेकर उसके घर का पता तक पूछ सके। इसी तरह शहर में भी जब रजिया किसी बच्चे से लेखक को मिलने के लिए बुलाती है तो लेखक उसके पास जाने के बारे में भी सोचता है। गाँव में आज भी इसी तरह की स्थितियाँ हैं। आज भी लड़के लड़कियाँ अपने साथी मित्रों से बातचीत या भेंट मुलाकात नहीं कर पाते। ऐसा करना गलत माना जाता है। मित्रों, रजिया शीर्षक रेखा चित्र में गाँव की चूड़ियारिन रजिया के ग्रामीण सौंदर्य, भोलापन और अल्हड़पन से लेकर उसके जीवन संघर्ष तक का मार्मिक शब्द चित्रण प्रस्तुत किया गया है। बेनीपुरी जी के इन चरित्र कथाओं में ग्रामीण जीवन की सादगी, निश्चलता, आपसदारी और सांप्रदायिक एकता के चित्र भरे पड़े हैं। रजिया रेखा चित्र भी इसका एक बेहतरीन उदाहरण है। रजिया रेखा चित्र में बेनीपुरी जी ने रजिया के पति से होने वाली पहली मुलाकात को कितने सुंदर ढंग से अभिव्यक्त किया है। ज्यों ज्यों शहर में रहना बढ़ता गया, रजिया से भेंट भी दुर्लभ होती गई और एक दिन वह भी आया जब बहुत दिनों पर उसे अपने गाँव में देखा, पाया कि उसके पीछे एक नौजवान चूड़ियों की खांची सिर पर लिए है। मुझे देखते ही वह सहमी, सिकुड़ी और मैंने मान लिया यह उसका पति है। किंतु तो भी अनजान सा पूछ ही लिया, इसे मजूरे को कहाँ से उठा लाई है रे? इसी से पूछिए, साथ लग गया तो क्या करूँ? नौजवान मुस्कुराया, रजिया भी हँसी, बोली, यह मेरा खाविंद है मालिक। मित्रों, रामवृक्ष बेनीपुरी के इस रेखा चित्र में जहाँ चरित्र चित्रण प्रमुख रूप से अभिव्यक्त होता है, वहाँ सांकेतिकता ही जुड़ी नजर आती है। इस प्रकार कहा जा सकता है कि व्यक्तित्व एवं चरित्र चित्रण को व्यक्त करने के लिए संकेतों का प्रयोग विशेष रूप से किया जाता है। बेनीपुरी जी ने अपने रेखा चित्रों में सामाजिक समस्याओं को यथार्थ रूप में चित्रित किया है। इनमें समस्याएँ अपने आप साकार हो जाती हैं। उदाहरण के लिए कानों में चांदी की बालियाँ, गले में चांदी का हैकल, हाथों में चांदी के कंगन और पैरों में चांदी की गोड़ाई, भर बांह की बूटेदार कमीज पहने, काली साड़ी की छोर को गले में लपेटे, गोरे चेहरे पर लटकते हुए कुछ बालों को संभालने में परेशान वह छोटी सी लड़की जो उस दिन मेरे सामने आकर खड़ी हो गई थी, अपने बचपन की उस रजिया की स्मृति ताजी हो उठी जब मैं अभी उस दिन अचानक उसके गाँव में जा पहुँचा।
रजिया के बाह्य व्यक्तित्व की वास्तविक स्थिति के निदर्शक गहने, कपड़े, वेशभूषा का सूक्ष्म वर्णन है, जो रजिया का वास्तविक रूप मूर्तिमान कर देता है। यह रजिया की पोती थी जो लेखक को अपने घर बुलाने के लिए आ गई थी। रजिया के गाँव में लेखक की जीप घुसने के बाद से ही लेखक के मन में केवल रजिया की स्मृतियाँ उमड़ रही थी, लेकिन वही झूठे समाज, पद, प्रतिष्ठा आदि के डर से लेखक में हिम्मत न होती कि वह उसका नाम ले सके। लेकिन जब रजिया की पोती उन्हें अपने घर ले जाने के लिए आती है तो लेखक उसके साथ चला जाता है। इस समस्या के अतिरिक्त गाँव के समाज से जुड़ी कई अन्य समस्याओं का चित्रण भी लेखक ने किया है, जिनमें लिंग, धर्म, वर्ग, आधुनिकता आदि मुख्य हैं। जेंडर यानी लिंग का भेद आज भी गाँव में बहुत जटिल है। किसी भी जाति, धर्म के लड़के लड़कों के बीच मैत्री का व्यवहार बहुत ही अपमानजनक माना जाता है। लड़के लड़के या लड़की लड़की के बीच दोस्ती बहुत सामान्य बात मानी जाती है, लेकिन लड़के एवं लड़की के बीच रिश्ते के लिए गाँव में एक ही नाम है, जिसे शादी का नाम दिया जाता है। इसके अतिरिक्त अन्य रिश्ता सिरे से खारिज कर दिया जाता है। यदि किसी के बीच इस तरह का रिश्ता होता भी है तो उसे बहुत छुपा कर लोग चलते हैं या फिर सार्वजनिक स्तर पर उस रिश्ते को दिखाते ही नहीं। यही कारण है कि लेखक और रजिया के बीच में कोई विशेष संबंध न होने के बावजूद भी वे सामान्य रूप से एक दूसरे से न तो मिल सकते थे और न ही बातचीत कर सकते थे। इसके अतिरिक्त गाँव में सुंदर लड़कियों या स्त्रियों को किस नजरिए से देखा जाता है, इसका भी जिक्र लेखक ने प्रकारांतर से इस रेखा चित्र में किया है। अर्थात हर व्यक्ति चाहता है कि वह सुंदर स्त्री को देखे या उससे बातचीत, हँसी मजाक करे, लेकिन वही व्यक्ति बाद में उस स्त्री का अन्य पुरुष से चरित्र हनन करते हुए भी मिलता है। जैसे इस रेखा चित्र की नायिका रजिया बहुत सुंदर है। जब वह चूड़ी पहनाने के लिए अपनी खांची लेकर लोगों के गाँव या घर में जाती है तो सभी विवाहित अविवाहित उसे नजर भर देखने में ही लगे रहते हैं, लेकिन कोई भी उससे दोस्ती या मैत्री का संबंध नहीं रख सकता था, क्योंकि गाँव में इस तरह के संबंधों की कोई स्वीकृति नहीं है। धर्म और शुद्धता अशुद्धता का भी चित्रण इस रेखा चित्र में लेखक ने किया है। बचपन में लेखक के खाते समय रजिया को उसके पास जाने से जब रोका जाता है तो वहाँ पर उसके एक वाक्य से धर्म के प्रति लोगों के मन का हिंदू मुसलमान विभेद उजागर हो जाता है। वर्ग का भेद भी बड़ी कठोरता से गाँव में पालित पोषित होता है। जो लोग नौकरी, पद, प्रतिष्ठा एवं पैसों में बड़े हो जाते हैं, उनका अपने से छोटे लोगों के साथ बहुत सामान्य सा व्यवहार बहुत गलत माना जाता है। यही कारण है कि लेखक चाहकर भी रजिया से सामान्य भेंट या बातचीत नहीं कर पाता। इसके अतिरिक्त शुद्धता और जाति की कठोरता को बताते हुए रजिया लेखक से बोलती है कि लोगों का मन बहुत बदल गया है। अब कोई हिंदू परिवार या दुल्हने मुसलमानों के हाथ से चूड़ियाँ नहीं पहनती। आज के समय में हिंदू चूड़ीहारिन और दर्जी भी हो गए हैं।
लेकिन लेखक की पत्नी रजिया के हाथों से ही चूड़ियां पहनती है। इससे आपसी सौहार्द का भी पता चलता है। लेकिन यह भी सत्य है कि नए जमाने में जाति या धर्म की दूरी कम होने के बजाय इसके बढ़ने के बारे में लेखक ने बताया है। आज के समय में भी जाति एवं धर्म की लड़ाई खत्म होने के बजाय बढ़ती ही जा रही है। आधुनिकता के बारे में बताते हुए रजिया जब शहर में लेखक से मिलती है तो वह बताती है कि आज का समय बदल गया है। आज की दुल्हनों या लड़कियों को नए जमाने की चूड़ियां पसंद हैं, वे लाख की चूड़ियां नहीं पहनना चाहती। इसी प्रकार का वास्तविक व्यक्तित्व चित्रण रामवृक्ष बेनीपुरी जी के अन्य रेखा चित्रों में भी मिलता है। रजिया रेखा चित्र में बेनीपुरी जी ने मनोवैज्ञानिक यथार्थ का सुंदर चित्रण किया है। मित्रों, इस रेखा चित्र में लेखक ने रजिया के माध्यम से अपने समाज को और गांव को उकेरा है। रजिया उनके बचपन की परिचित होती है, जिसका व्यवसाय चूड़ी पहनाना होता है। लेखक ने रजिया को बचपन से बुढ़ापे तक देखा था, इसी वजह से रजिया के चरित्र को अपने रेखा चित्र में जगह दी। रजिया रेखा चित्र के माध्यम से लेखक ने न केवल रजिया की स्मृतियों को उकेरा है, अपितु अपने बाल मन की पसंद को, उसकी सुंदरता को, उसके बचपन को, यौवन को, उसके व्यवसाय को, उसके धर्म को, उसके जीवन की समस्याओं को आदि सभी बिंदुओं को उकेरा है। रजिया रेखा चित्र में लेखक ने मात्र एक पात्र के माध्यम से अपने गांव एवं आसपास के पूरे समाज को उकेर कर रख दिया है। इस तरह के रेखा चित्र आज के समय में मौजूद समान तरह की समस्याओं के उन्मूलन का आह्वान है। तो मित्रों, यह था रामवृक्ष बेनीपुरी जी का रेखा चित्र रजिया। आशा है आपको हमारा यह प्रयास पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों के साथ साझा करें। पीडीएफ तथा अन्य सहायता के लिए हमसे टेलीग्राम पर जुड़ें, चैनल को सब्सक्राइब करें और भविष्य के सभी वीडियोज की सूचना अपने तक सबसे पहले पहुंचाने के लिए घंटी वाला बटन दबाएं और देखते रहें Baaten sahitya ki. धन्यवाद।